Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जनरल अवेयरनेस के इंपॉर्टेंट टॉप ट्वेंटी एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये जनरल अवेयरनेस की सीरीज़ का Part-192 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS, bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है, adjustment is not important in life but understanding is most important in our life. दोस्तों इसका मतलब ये है कि जीवन में समायोजन महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन जीवन में समझ सबसे महत्वपूर्ण है। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जेड जे के अनुसार सहकारी समिति के निदेशकों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो दोस्तों वह है 21। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद, अ, 243 जेड जे के अनुसार जो है सहकारी समिति के बोर्ड में उतनी संख्या में निदेशक होंगे जितने राज्य विधानमंडल द्वारा विधि बनाकर उपबंधित किए जाएं। परंतु दोस्तों सहकारी सोसाइटी के निदेशकों की अधिकतम जो संख्या है 21 से अधिक नहीं होगी। और उल्लेखनीय है कि जो 97वां संविधान संशोधन अधिनियम है यानी 2011 के द्वारा संविधान में सहकारी समितियों से संबंधित प्रावधान शामिल किए गए हैं। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेयर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो दोस्तों वह होता है 5 वर्ष का। दोस्तों 74वें संविधान संशोधन अधिनियम जो 1992 है, इसके अकॉर्डिंग अनुच्छेद दो सौ तिरालीस पा में नगर पालिकाओं की अवधि 5 वर्ष नियत की गई है और मेयर का जो कार्यकाल है 5 वर्ष होता है। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्य निर्वाचन आयोग नगरीय निकायों के निर्वाचन का संचालन किस अनुच्छेद के तहत करते हैं? तो दोस्तों वह है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस के। दोस्तों अनुच्छेद दो सौ तिरालीस या और का अनुच्छेद दो सौ तिरालीस जेड ए जो है दोस्तों, इसमें नगर निकायों के लिए निर्वाचन का उपबंध है। और अनुच्छेद दो सौ तिरालीस या का के अनुसार जो है नगर पालिकाओं के लिए कराए जाने वाले सभी निर्वाचनों के निर्वाचक नामां-, नामावली तैयार करने का और उन सभी निर्वाचनों के संचालन का अधिदक्षण, अधीक्षण और निदेशन और नियंत्रण अनुच्छेद यानी दो सौ तिरालीस ट अनुच्छेद दो सौ तिरालीस के जो है दोस्तों, इसमें निर्दिष्ट राज्य निर्वाचन आयोग में निहित होगा। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम से नगर पालिकाओं को संवैधानिक प्रस्थिति की गई है? तो दोस्तों वह है संविधान चौहत्तरवां संशोधन अधिनियम 1992। दोस्तों 74 जो संविधान संशोधन अधिनियम है 1992, इससे जो है दोस्तों नगर पालिकाओं को संवैधानिक प्रस्थिति की गई है और इस अधिनियम द्वारा संविधान में एक नया भाग यानी कि 9 का, ठीक है, तथा दो सौ तिरालीस त से लेकर दो सौ तिरालीस या और छ, ठीक है, यहाँ तक के जो है दोस्तों अठारह नए अनुच्छेद और एक नई अनुसूची यानी जो बारहवीं अनुसूची है, बारहवीं अनुसूची जोड़कर नगर प्रशासन के विषय में विस्तृत प्रावधान किया गया है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन के बीच राजस्व बंटवारे के लिए उत्तरदायी है? तो दोस्तों वह है राज्य वित्त आयोग। दोस्तों संविधान के अनुच्छेद 243 झा, ठीक है, या फिर 243 जो वन है, इसके तहत राज्यपाल द्वारा गठित राज्य वित्त आयोग राज्य सरकार तथा स्थानीय शासन इनके बीच में राजस्व बंटवारे के लिए मार्गदर्शक सिद्धांत सुझाने हेतु उत्तरदायी है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्थानीय शासन की निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता नहीं है? तो दोस्तों वह है केंद्रीय नियंत्रण। दोस्तों वैधानिक स्थिति यानी स्थानीय समुदाय, इसकी भागीदारी तथा कतिपय कर आरोपित कर वित्त प्राप्त करने की शक्ति तो स्थानीय शासन की विशेषता है, परंतु दोस्तों जो केंद्रीय नियंत्रण है, केंद्रीय नियंत्रण स्थापित करने से इनका जो उद्देश्य है वो समाप्त हो जाता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पंचायती राज व्यवस्था में न्याय पंचायतों को किसी को बंदी बनाए जाने की सजा देने का अधिकार निम्न में से किस राज्य में है? तो दोस्तों वह है बिहार। दोस्तों बिहार पंचायती राज अधिनियम के तहत ग्राम न्यायालयों की व्यवस्था है, जिन्हें जो है तीन माह तक की जेल और एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना की सजा सुनाने की शक्ति प्राप्त है। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में इनमें से कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता? तो दोस्तों वह है न्यायिक पुनरीक्षण। दोस्तों जो जुडिशियल रिव्यू है यानी कि पंचायती राज संस्थाओं के जो शक्तियां हैं इसके अंतर्गत नहीं आता। ये दोस्तों न्यायपालिका की शक्ति है, न्यायिक पुनर्वीक्षण, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति पंचायत का चुनाव लड़ सकता है यदि उसने पूर्ण कर ली है। बताइए दोस्तों किस, कितने वर्ष के बाद? तो दोस्तों वह है ट्वेंटी वर्ष, ट्वेंटी वन वर्ष की आयु में। दोस्तों भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस चा, ठीक है, इसका जो वन है इसके अकॉर्डिंग कोई व्यक्ति पंचायत चुनाव लड़ सकता है यदि उसने 21 वर्ष की आयु पूर्ण कर ली है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान के प्रावधानों के अंतर्गत पंचायत चुनाव कराने का निर्णय किस, किया जाता है। बताइए दोस्तों किसके द्वारा? तो वह होता है राज्य सरकार द्वारा। दोस्तों संविधान के प्रावधानों के तहत पंचायत चुनाव कराने का जो निर्णय है राज्य सरकार द्वारा किया जाता है। और दोस्तों अनुच्छेद दो सौ तिरालीस के इसके तहत जो है किसी राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा पंचायतों के निर्वाचनों से संबंधित या सशक्त सभी विषयों के संबंध में उपबंध कर सकता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि एक पार्षद विधि व्यवसायी होते हुए किसी अन्य व्यक्ति की ओर से नगर पालिका परिषद के विरुद्ध कार्य करता है तो क्या होगा? तो दोस्तों कलेक्टर जो है उसे पद से हटा देगा। दोस्तों छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम 1993 की धारा 36 की उपधारा दो के जो खंड है दो के खंड बा के अनुसार यदि कोई व्यक्ति पंचायत का पदाधिकारी चुना गया है और पंचायत के विरुद्ध विधि व्यवसायी के रूप में रोजगार स्वीकार करता है तो जिलाधिकारी जो है यानी कलेक्टर उसे पद से हटा सकता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खंड और जिला पंचायतों की सीमा में परिवर्तन को अधिसूचना कौन जारी करता है? तो दोस्तों वह है राज्यपाल। दोस्तों छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम ने यानी 1993 के अंतर्गत धारा 127 में खंड एवं जिला पंचायतों की सीमा में परिवर्तन के विषय में वर्णन किया गया है, जिसके अनुसार राज्यपाल खंड एवं जिला पंचायतों की सीमा में परिवर्तन की अधिसूचना जारी कर सकता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक क्षेत्र पंचायत का क्षेत्र निर्धारित किया जा सकता है। तो दोस्तों वह होता है राज्य सरकार द्वारा। दोस्तों एक क्षेत्र पंचायत का क्षेत्र जो है अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ग, ठीक है, दो सौ तिरालीस ग के अनुसार राज्य सरकार द्वारा निर्धारित किया जा सकता है। और दोस्तों अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ग के सेकंड के अनुसार जो है किसी पंचायत के सभी स्थान पंचायत क्षेत्र में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने गए व्यक्तियों से भरे जाएंगे और इस परि परियोजन के लिए जो है प्रत्येक पंचायत क्षेत्र को प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में ऐसी रीति से विभाजित किया जाएगा कि प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र की जनसंख्या का उसको आवंटित स्थानों की संख्या से अनुपात समस्त पंचायत क्षेत्र में यथा साध्य एक ही हो। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमारे संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है? तो दोस्तों वह है भाग नौ। दोस्तों हमारे संविधान के भाग नौ में तीन सोपानों में पंचायतें बनाने की परिकल्पना की गई है। दोस्तों भाग नौ के अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ख के अनुसार जो है प्रत्येक राज्य में ग्राम, मध्यवर्ती और जिला स्तर पर पंचायतों के गठन का प्रावधान है। याद रखिएगा दोस्तों। और दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पे, पे साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित है? तो दोस्तों वह है पंचायती राज पद्धति। दोस्तों तृणमूल लोकतंत्र यानी ग्रास रूट डेमोक्रेसी अर्थात जमीनी स्तर पर लोकतंत्र, इसका जो संबंध है लोकतंत्र के विकेंद्रीकरण से है। और भारत में स्वतंत्रता के पश्चात 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान के नागौर जिले में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना का श्री गणेश किया और इसी दिन उसे जो है संपूर्ण राजस्थान में लागू कर दिया गया और इस लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को ही पंचायती राज कहा जाने लगा। दोस्तों इससे स्पष्ट है कि राजस्थान ही सबसे पहला राज्य है जिसमें संपूर्ण राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज की स्थापना की गई और संविधान में जो है दोस्तों तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन करके पंचायती राज संस्था को संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से देश में प्रभावी हुआ, वह राजस्थान में प्रोत्साहित करेगा। बताइए दोस्तों किसे? तो दोस्तों वह है स्वशासन व्यवस्था को। दोस्तों तिहत्तरवां संशोधन संविधान जो है अधिनियम 24 अप्रैल 1993 से देश में प्रभावी हुआ और ये राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना से संबंधित है। इसके अलावा दोस्तों ये जो है शासन सत्ता के विकेंद्रीकरण और स्वशासन व्यवस्था को प्रोत्साहित करने के लिए बनाया गया है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों वह है कुल स्थानों का एक तिहाई।
दोस्तों, तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुक्रम में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश पंचायत विधि यानी संशोधन विधेयक 1994 पारित किया गया, जो 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से प्रदेश में प्रवृत्त हुआ। और इसके तहत जो है दोस्तों, प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में प्रत्येक स्तर पर महिलाओं के लिए कुल स्थानों के एक तिहाई स्थान जो है आरक्षित किए गए हैं। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद पंचायतों में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण प्रदान करता है? तो दोस्तों वह है अनुच्छेद 243 डी। दोस्तों अनुच्छेद 243 डी वन के अंतर्गत जो है प्रत्येक पंचायत में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों इनके लिए जो है दोस्तों स्थान उस पंचायत क्षेत्र में उनकी संख्या के अनुपात में आरक्षित रहेंगे। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण भारतीय संविधान में संशोधन करके दिया गया वह कौन सा है? तो दोस्तों वह है उन्नीस सौ बयानवे का तिहत्तरवां संशोधन। दोस्तों महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण संविधान का तिहत्तरवां संशोधन करके दिया गया है और अनुच्छेद दो सौ तिरानवे घा का जो थ्री है इसके अनुसार पंचायतों में सभी स्तरों पर महिलाओं को एक तिहाई आरक्षण प्रदान किया गया है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय पंचायत दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों वह सेलिब्रेट होता है 24 अप्रैल को। दोस्तों तिहत्तरवां जो संविधान संशोधन है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1992 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से लागू हुआ और इसलिए जो है दोस्तों 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायत दिवस के रूप में मनाया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे जनरल अवेयरनेस के important top 20 MCQ most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच दोस्तों।